दुनिया के बड़े तेल निर्यातक देश सऊदी अरब ने एशिया सहित दुनिया के सभी क्षेत्रों के लिए कच्चे तेल के भाव में कटौती की है। उत्पादन कटौती करके भाव बढ़ाने की तमाम कोशिशों में असफल रहने के बाद सऊदी अरब की तरफ से कच्चे तेल का भाव घटाया गया है। सऊदी अरब के इस फैसले के बाद विदेशी बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में नरमी देखी जा रही है। ब्रेंट क्रूड का भाव घटकर के सतहत्तर डॉलर प्रति बैरल तक आ गया है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में लंबे समय से कच्चे तेल का भाव 80 डॉलर के नीचे बने रहने की वजह से भारतीय तेल कंपनियों को फायदा हो रहा है और तेल कंपनियों को हो रहे इस फायदे को देखते हुए सरकार की तरफ से उनको दी जाने वाली आर्थिक सहायता में कटौती किए जाने की संभावना दिखाई दे रही है। आ, सर, तेल बाजार में ये हो क्या रहा है और सऊदी अरब को क्यों आखिर में तेल में कटौती, तेल की कीमतों में कटौती करनी पड़ी?
तेल बाजार में कुछ अनोखी गतिविधियाँ हैं। आमतौर पर मध्य पूर्व में दो जगह तनाव हो, युद्ध की परिस्थिति हो, लगातार टैंकर्स पर, शिप्स पर हमले हो रहे हों और कच्चे तेल की कीमतों में बढ़ोतरी ना हो, यह प्रत्याशित है। जो जो स्थापित जानकारी है तेल बाजार के मामले में, उसको, उसकी तुलना में इस समय तो कच्चे तेल की कीमतें इतने तनाव के बीच नब्बे और पचानवे डॉलर से से ऊपर होनी चाहिए, यहाँ अस्सी डॉलर तक नहीं पहुँच रही हैं और सऊदी अरब को अपनी, अपने उत्पादन में कटौती करनी पड़ रही। दो ऐसे फैक्टर्स हैं विपुल जी जो कच्चे तेल के बाजार के परस्पर विरोधी तौर पर दो तरफ से कच्चे तेल के बाजार पर, कच्चे तेल पर दबाव बनाए हुए हैं। एक तो चीन, चीन की अर्थव्यवस्था में, में गिरावट और मांग में कमी और एक माइल्ड रिसेशन की संभावना जिस पर हम आगे बात करेंगे अब बनने लगी, और दूसरी अमेरिका का कच्चे तेल का उत्पादन। अमेरिका में फ्रैकिंग से कच्चे तेल के उत्पादन में रिकॉर्ड बढ़ोतरी हुई है पिछले एक साल के दौरान। अमेरिका केवल बड़ा उत्पादक तो हो ही गया है, तीसरा चौथा सबसे बड़ा उत्पादक है, निर्यातक भी काफ़ी बड़ा हो गया और अमेरिका का तेल अब यूरोप के बाजारों में पहुंचने लगा है। इन दो परिस्थितियों के कारण जो पुराने तेल के सूरमा या तो, जो सुल्तान थे ओपेक देश, उन्हें अब इस दबाव का सामना करना पड़ रहा और उसका नतीजा है कि ओपेक ने अपने, आ, आ, अपनी कीमतों में कटौती की है। आ, सऊदी अरब ने अपनी कीमतों में कटौती आ, आ, की है। रूस का उत्पादन घटने के बाद भी, ओपेक के उत्पादन में कटौती के बाद भी कच्चे तेल की कीमतों में कोई बड़ी रिकवरी नहीं दिखाई दे रही। यानी तो कच्चे तेल की कीमतें बढ़ने के पक्ष में दस तर्क हैं, पर कीमतें सत्तर, अठहत्तर, पचहत्तर, छिहत्तर डॉलर पर बैरल के आसपास बनी हुई हैं। यहाँ से दो संभावनाएं बनती दिखाई देती हैं। एक तो संभावना ये कि अगर मंदी की संभाव की आशंका और गहराई और पुष्ट होती चली दिखाई दिखाई दी अगले एक दो महीनों में, तो फिर ओपेक देश अपने उत्पादन में कटौती का एक और बड़ा फैसला कर सकते हैं।
कर सकते हैं। तो क्या सर ये जिसका भी आप इंडिकेशन दे रहे थे कि मंदी की आशंका दिखाई दे रही है क्या?
दो तरह से ये दिखाई दे रहा है। एक तो बहुत सारे लोग ये मान रहे हैं कि जो फेडरल रिजर्व का बहुत कॉशियस अप्रोच है और फेडरल रिजर्व की जो के जो मिनट्स आए थे, एफओएमसी के मिनट्स पिछले हफ्ते आए थे, उसमें भी बिटवीन द लाइन्स हमें समझ में आया था कि फेडरल रिजर्व मान रहा है कि एक माइल्ड रिसेशन की संभावना दिखाई दे रही है। इसके अलावा भी बहुत सारे बाजार के, के विशेषज्ञ मान रहे हैं कि अमेरिका में बड़ी नहीं पर एक छोटी सी माइल्ड, छोटी माइल्ड रिसेशन दिखाई देगी। चाइना जो सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था उसके अनुमान तो हमारे सामने आ चुके हैं। विकास दर पाँच फीसदी से नीचे आने की संभावना है, जो रिकॉर्ड समय होगा बहुत लंबे कई दशकों बाद चीन की आर्थिक विकास दर पाँच फीसदी से नीचे आएगी। ऐसे परिस्थिति में दुनिया की बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में अगर मांग कम होगी तो माइल्ड हल्की फुल्की मंदी इस साल दिख सकती है। इसलिए बाजारों में थोड़ा सतर्क रहने की ज़रूरत है। और भी विशेषज्ञ जो इन्वर्टेड यील्ड कर्व पढ़ते हैं, जो बाजार के के अलग-अलग ट्रेंड पढ़ते हैं, वो भी इस बार इस बात की संभावना जाहिर कर रहे हैं। लेकिन अभी आ, इस साल दुनिया की दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं में काफ़ी बड़ी उठा उथल पुथल होनी है और ये साल काफ़ी महत्वपूर्ण भी है विपुल। इस साल दुनिया में साठ देशों में चुनाव होने हैं एक साथ।
हम्म,
दुनिया के का इतना बड़ा और दुनिया की सारी बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में इस साल चुनाव होने, तो दुनिया का जो पॉलिटिकल कैलेंडर है वो इस साल इतना पैक्ड है कि वहाँ से जो आने वाले फैसले होंगे वो अर्थव्यवस्थाओं को कैसे प्रभावित करेंगे, ये भी एक बड़ा फैसला होगा। और इसलिए भी निवेशक बहुत सारी चीज़ों को लेकर असमंजस में है।
ये बात सही कह रहे हैं कि इतने ज़्यादा बड़ी संख्या में जो है दुनिया भर में चुनाव होने हैं और वो आगे की दिशा किस तरीके से तय होगी राजनीतिक रूप से और निश्चित रूप से उसका असर आर्थिक रूप से भी दुनिया पर पड़ेगा।